Honda motorcycle and scooter India 23 जनवरी को अपना नया टू व्हीलर लॉन्च करेगी। कंपनी ने इसके लिए इनविटेशन भेजना शुरू कर दिया है। कंपनी ने इस इवेंट को लेकर ऑफिशियली एक टीजर भी जारी किया है। माना जा रहा है कि कंपनी अपने नए Activa से पर्दा उठा सकती है। कुछ रिपोर्ट्स में ऐसा भी कहा गया है कि कंपनी Activa का इलेक्ट्रॉनिक वर्जन ला सकती है। कंपनी ने जो टीजर जारी किया है उसमें स्मार्ट शब्द का इस्तेमाल किया है। साथ ही इनके एक ह्यूमन और एक रोबोट हैंड आपस में कनेक्ट करते हुए दिखाए गए हैं। Activa देश में सबसे ज़्यादा बिकने वाला स्कूटर है। ऐसे में इसके इलेक्ट्रॉनिक वर्जन का कोई भी फ़ायदा मिल सकता है। कुछ रिपोर्ट में दावा भी किया गया है कि यह कंपनी Activa के हाइब्रिड इलेक्ट्रॉनिक्स वेरिएंट को भी पेश कर सकती है। कंपनी द्वारा जारी टीजर में एच स्मार्ट का लोगो देखने को मिलता है, जो इस बात का संदेश देता है कि संभव है कि कंपनी Activa हाइब्रिड इलेक्ट्रॉनिक्स को बाजार में लॉन्च करे। कंपनी अपने कुछ मॉडल्स में होंडा इको टेक्नोलॉजी का भी इस्तेमाल कर सकती है। इस स्कूटर में ऑफिशियली इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल भी देखने को मिल सकता है। honda activa के इलेक्ट्रॉनिक्स वर्जन से जुड़ी रिपोर्ट की माने तो इसमें स्वैपेबल बैटरी भी दी जा सकती है। कुछ वक्त पहले कंपनी ने Bengaluru metro rail corporation limited के साथ साझेदारी में अपनी बैटरी स्वैपिंग सर्विस शुरू करने की घोषणा की थी। शुरुआत में नई सर्विस का इस्तेमाल इलेक्ट्रॉनिक ऑटो रिक्शा के लिए किया जाने का संभावना था। अब माना जा रहा है कि होंडा अपना इलेक्ट्रॉनिक स्कूटर स्वैपेबल बैटरी के साथ लॉन्च कर सकती है। ये स्वैपेबल बैटरी के साथ पहला इलेक्ट्रॉनिक टू व्हीलर हो सकता है। Activa इलेक्ट्रॉनिक स्कूटर के फीचर की बात करें तो इसमें indicator mounted front apron, flat seat, silver colour rail, seat के नीचे रिमूवेबल बैटरी जैसे फीचर्स मिल सकते हैं। इंटरनेशनल मार्केट में इस स्कूटर को अलग अलग डिजाइन और कीमत के साथ पेश किया जा सकता है। इसका मुकाबला TVS iQube electronic, Simple Energy 1, Ather 450X और बाउंस इन्फिनिटी E1 के साथ हो सकता है। हालांकि यह इलेक्ट्रॉनिक होगा या नहीं, इस बात से पर्दा तो 23 जनवरी को ही उठेगा। आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करें।
इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए सिने आजकल न्यूज। नमस्कार।